Question number ten, provident fund and goods loss by fire, ये भी दिया था ना। खूब सारे एडजस्ट करना है इसको, हो गया, फिर भी कर लेते हैं क्योंकि ऑनलाइन में नहीं हुआ ना। इस बार बैलेंस शीट पीछे बना लेते हैं, यहाँ पे ना बड़ी दिक्कत हो रही है बैलेंस शीट। यहाँ पे ना पूरा एडजस्टमेंट कर करके कर करके ना बहुत छोटा हो जा रहा है, तो बेहतर है बैलेंस शीट पीछे बना लिया जाए। इसका एक काम कर सकते हैं हम, क्वेश्चन इस पेज पे भी दिखा दें ताकि आपको दिक्कत ना हो। ये पूरा copy, copy, next page, paste, ठीक है। अब दोनों पेज पे क्वेश्चन रहेगा तो दिक्कत नहीं रहेगा हमें, ठीक है। सेम क्वेश्चन है। ये हमारा क्या है, trading and profit and loss account, ठीक है। और जो दूसरे साइड है दैट इज बैलेंस शीट। मैं फॉर्मेटिंग में टाइम नहीं लेना चाहता ज़्यादा, मैं सीधा क्वेश्चन करवाऊंगा, तो इसलिए फॉर्मेटिंग वगैरह आपको एग्जाम में तो करके ही आने हैं। चलिए फटाफट से स्टार्ट कर देते हैं, पढ़ते जाएंगे करते जाएंगे। कहता है फॉलोइंग मिस्टर महेश है बीस का, prepare trading profit and loss account, ठीक है सर बना देंगे। सबसे पहले परचेज है एक लाख अस्सी हजार, तो मैं टू परचेज लिख रहा हूँ, एक लाख अस्सी हजार इन साइड में। इसके बाद क्या है, ओपनिंग स्टॉक दैट इज दस हजार, टू ओपनिंग स्टॉक।
दैट इज टेन थाउजेंड, बाहर की साइड लिख दिया। और क्या दे रखा है, इसको थोड़ा सा इधर खींच लेते हैं, दिखिएगा भी मुझे, जल्दी जल्दी कर लेंगे ना। इसके बाद क्या दे रखा है, पीएफ, इस पे ध्यान दीजिएगा, PF remittance including the proprietor contribution fifty percent. अब पीएफ रेमिटेंस क्या होता है, सबसे पहले हमें समझना होगा सर पीएफ क्या होता है। सबसे पहले समझना होगा दैट इज पीएफ क्या होता है, provident fund. अब आप ध्यान दीजिएगा, जो मैंने एक होमवर्क दिया वहां पे भी काम आएगा। मान लेते हैं कि आप एक बिजनेस है, इस बिजनेस के अंदर मान लेते हैं ये एक्स वाई जेड कोई भी बिजनेस है, कंपनी है, और एक एम्प्लॉय जब जॉब करने जाएगा यहाँ पे, तो नॉर्मली आप सभी जब पढ़ रहे हैं तो आप लोगों का एक टारगेट जरूर सेट होगा कि हम जॉब पे चले जाएंगे, इतने टाइम बाद तो जॉब पे चले जाएंगे, ठीक है ना, ये सेट रहता है टारगेट। मान लेते हैं कि ये पच्चीस साल की जब इसकी उम्र होगी तो ये क्या करेगा, जॉब के लिए चले जाएगा, कहीं भी जाए जॉब के लिए, जरूरी नहीं कि वहां जाए। तो ये फाइनली पच्चीस साल के बाद ये जॉब के लिए कंपनी के अंदर चला जाएगा। कौन चला जाएगा सर? मिस्टर ए चला जाएगा। अब बताओ इसकी नौकरी करने की कैपेसिटी कितने साल तक रहेगा? क्या ये सौ सालों तक नौकरी कर सकता है यहाँ पे? नहीं कर सकता। कुछ लिमिट्स, जब तक इसके बुढ़ापा नहीं आ जाता तब तक नहीं करेगा। तो नॉर्मली गवर्नमेंट का रूल है कि आप किसी भी व्यक्ति को चौदह साल से कम वाले बच्चे को नौकरी पे नहीं रख सकते और साठ साल से ऊपर वाले व्यक्ति को नौकरी पे नहीं रख सकते। लेबर लॉ का रूल है ये। वो अलग बात है कि आप देखते हो बच्चे कर रहे होते हैं, वो छुपा के करवा रहे होते हैं काम। अगर फोर्टीन ईयर बिलो कोई बच्चा कहीं काम करता है, आप कंप्लेन करोगे तो उस दुकान वाले की दुकानदारी बंद हो सकती है। और साठ साल से ऊपर को नहीं रखना ते। और हालांकि साठ साल से ऊपर के व्यक्ति को ना कभी भी ना जनरली दुकानदार, अ, मतलब बिजनेसमैन रखना भी नहीं चाहता, क्योंकि वो उतना एफिशिएंसी काम नहीं कर पाता, ठीक है ना। तो अब ये अपनी उम्र का देखा जाए तो इस बिजनेस के अंदर टोटल फोर्टी फाइव ईयर और इसको देगा, फोर्टी फाइव ज्यादा हो गया ना, थर्टी फाइव ईयर और देगा इसको, थर्टी फाइव ईयर। अब यहां पे इसको मान लेते हैं, लेट सपोज कि हर महीने का इस व्यक्ति को तीस हजार रुपए सैलरी मिलता रहा था, हर महीने इस व्यक्ति को तीस हजार रुपए का सैलरी मिल रहा था। जब इस व्यक्ति को हर महीने तीस हजार रुपए का सैलरी मिल रहा होगा तो ये यूज भी कर रहा होगा। लेकिन अब मान लेते हैं कि इसकी उम्र अस्सी साल तक ये जिंदा रहता है, तो आने वाले बीस सालों तक इसको अपना जीवन जो है वो चलाना काफी कठिन हो जाएगा और इसको डिपेंडेंट होना पड़ेगा अपने बच्चों के ऊपर या किसी और के ऊपर टोटली। तो गवर्नमेंट कहता है कि भैया हमें आपके बिजनेस में इसने अपनी पूरी जीवन लगा दी, तो बिजनेस आपकी जिम्मेदारी बनती है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप इसका आगे तक ख्याल रखें। मतलब बीस साल आपने तो इसका मान लेते हैं कि एकदम वो वाला लाइफ जो कि आपके यूज का था आपने यूज कर लिया, बाकी आपने फेंक दिया, इसका मतलब आपको आगे तक ध्यान रखना होगा। और इसके लिए आपको क्या-क्या देना होगा, आपको इसको पेंशन देना होगा, जो कि अभी देखा जाए तो एक मान लेते हैं आंदोलन वगैरह भी चल रहा है कई जगह पे पेंशन का। आपको इसको ग्रेजुएटी देना होगा। और आप एक काम और करो, इसको तीस हजार रुपए मत दो, इसको एक काम करो आप तीन हजार रुपए इसके सैलरी में से काट लो और इसको कितना दो, मात्र सत्ताईस हजार। और अब इसके हैंड में, इन हैंड की बात करें तो एम्प्लॉय के हैंड में कितना जाएगा, सत्ताईस हजार। लेकिन एम्प्लॉय की सैलरी कितनी कंसीडर की जाएगी, तीस हजार। अब एम्प्लॉय बोलेगा भाई सत्ताईस हजार क्यों, तो गवर्नमेंट का रूल है, काट लिया गया। अब ये जो तीन हजार आपने काटा है उसे एक गवर्नमेंट का ऑफिस होता है, गवर्नमेंट ऑफिस, ये तीन हजार रुपए आपको काट के अपने पास नहीं रखना। ये जो तीन हजार आपने काटे हैं इसके सैलरी में से, इस तीन हजार रुपए को जमा करवा दो जाके गवर्नमेंट ऑफिस में। और सिर्फ तीन हजार नहीं, आपको अपने पॉकेट से भी तीन हजार और निकालने पड़ेंगे। और ये भी तीन हजार रुपए आप जाइए और जमा करवा दीजिए कहां पे, गवर्नमेंट ऑफिस में। तो देखा जाए तो इसका टोटल जो है हर महीने का कितना जमा होगा। अब हर महीने का छह हजार, काम कितने करेगा, पच्चीस साल, तो पच्चीस इंटू में बारह महीने, तो आप देखो कितना जमा कर पाएगा ये पूरे पच्चीस सालों में। पच्चीस इंटू में बारह, तीन सौ महीने इंटू छह हजार, तो एक अठारह लाख रुपए इसका जमा हो जाएगा। और इसके ऊपर ब्याज व्याज लगा के करीब पच्चीस लाख रुपए मिलेगा। और मेरे हिसाब से इसको अगर इतने सारे पैसे दे दिए जाएं, ये हो गया, पेंशन हो गया, ग्रेजुएटी हो गया, तो इसको अपने साठ साल के उम्र के बाद अगर इसको अपने बेटे बेटी की शादी करनी है वो भी मैनेजेबल कर लेगा, अगर अपने लिए एक छोटा सा घर वर लेना है शांति के लिए वो भी। तो गवर्नमेंट इस बुढ़ापे का ख्याल रखने के लिए, अगर गवर्नमेंट ने ये रूल नहीं बनाया तो फिर गवर्नमेंट को वोट तो ये तो पूरी जिंदगी दे सकते हैं, ऐसा तो है नहीं कि साठ के वाला वोट नहीं दोगे। तो जब वोट लेने जाएँगे तो ये बोलेगा भाई हमारे लिए क्या कर रहे हो। तो ऐसे सिचुएशन में गवर्नमेंट प्री प्लान करके जहाँ काम करते हैं उसी के ऊपर सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी दे देते हैं, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से छुटकारा पा जाते हैं वो। तो यहाँ पे देखा जाए कंपनी ने जो इसके कंपनी का जो पी एंड एल के अंदर डेबिट साइड में अगर सैलरी देखेगा तो सैलरी पता है कंपनी कितना दिखाएगा, वो तो दिखाएगा तीस हजार, ठीक है, और तीन हजार रुपए और अपने जेब से काट के जमा करेगा। तो इसका मतलब सर एक्चुअल देखा जाए तो कंपनी इस एम्प्लॉय के ऊपर खर्च रहा है कितना, तैंतीस हजार, यानी कंपनी प्रॉफिट एंड लॉस में इसके नाम से सैलरी को रिकॉर्ड करेगा तैंतीस हजार। और अगर कंपनी ने ये तीन हजार प्लस तीन हजार अगर गवर्नमेंट के पास जमा नहीं कराया, अपने पास ही होल्ड करके रख रहा है, तो कंपनी के लिए लाइबिलिटी है कि आज नहीं तो कल उसको ब्याज के साथ जमा करवाना पड़ेगा। और ये जो तीन हजार रुपए ये काट के अपने पास रख रहा है, that is called provident fund. इसको क्या बोलते हैं हम, provident fund. इसको शॉर्ट फॉर्म में पीएफ या ईपीएफ भी बोलता, बोला जाता है। तो जब भी किसी एम्प्लॉय के सैलरी में से एक सर्टेन अमाउंट डिडक्ट कर लिया जाता है और वो अमाउंट जाके हम किसी को, गवर्नमेंट को पीएफ ऑफिस में डिपॉजिट करना होता है तो कोई बात नहीं, अगर पीएफ ऑफिस में डिपॉजिट नहीं किया तो हमारे ऊपर लाइबिलिटी बन गई कि हमें जमा करवाना है। किसको जमा करवाना है हमें, गवर्नमेंट ऑफिस को। तो पीएफ हमारे लिए एक तरीके से अगर आपको पीएफ क्रेडिट में दिख रहा है तो that is liability for us, हमारे लिए क्या है, लाइबिलिटी रहेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्वेश्चन में सेम देखा जाए तो यहाँ पे कहता है पीएफ रेमिटेंस इंक्लूड प्रो आपका प्रोपराइटर कंट्रीब्यूशन फिफ्टी परसेंट। इसका मतलब मालिक, प्रोपराइटर का मतलब कौन होता है, मालिक। मालिक भी पचास परसेंट देगा जो कि इसके अंदर इंक्लूडेड है, यानी टोटल इसके ऊपर लाइबिलिटी जो बन रही है वो टोटल लाइबिलिटी कितनी बन रही है साहब इसके ऊपर, तो सिंपल सी बात है ये बारह सौ रुपए का जो है ये लाइबिलिटी है, इसने अभी तक जमा नहीं कराया इसलिए लाइबिलिटी में शो हो रहा है। तो इसको सीधा जाके हम कहाँ जमा कर देंगे, बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में दिखा देंगे। तो जो ये हमारा पीएफ था इसको भी थोड़ा साइड में ही कर लेते हैं देखने के लिए। तो जो हमारा ये पीएफ का पैसा था वो लाइबिलिटी में दिखा दिया जाए, provident fund, और दैट इज बारह सौ। इसके ऊपर जब एडजस्टमेंट आएगा तो हम देखेंगे, ठीक है, क्लियर है आपको। तो पीएफ का पैसा दिखा दिया। रेंट ढाई सौ रुपए का महीने के हिसाब से यहाँ पे दिखाया जा रहा है सत्ताईस पांच सौ, जबकि आप चेक करोगे अगर ढाई सौ रुपए महीने हैं और बारह महीने का है तो क्या वाकई में सत्ताईस पांच सौ बन रहा है, ये चेक करना पड़ेगा। तो ढाई सौ इंटू में बारह, तो जी ये तो तीन हजार बन रहा है।
जबकि आपने रेंट सत्ताईस सौ पचास ही पेड किया है। तो रेंट तो साहब प्रॉफिट एंड लॉस डेबिट का पार्ट है, तो हम यहाँ पे टू रेंट तो दिखाएँगे, लेकिन रेंट इनसाइड रखना पड़ेगा सत्ताईस सौ पचास, क्योंकि टोटल तीन हजार था तो ऐड कर देंगे आउटस्टैंडिंग रेंट, और आउटस्टैंडिंग रेंट कितना बन जाएगा माइनस सत्ताईस पचास यानी ढाई सौ। पर मंथ देने का मतलब ही ये था, सॉरी ये प्लस होगा ये। और इसके बाद दूसरी एंट्री कहाँ चले जाएगा, लाइबिलिटी में, आउटस्टैंडिंग रेंट, ये बैलेंस शीट है, और ये लो आ गया ढाई सौ रुपए। ठीक है, क्लियर है। सैलरी, सैलरी में अमाउंट नहीं डाला, अच्छा भूल गया, सैलरी कितने का है, छियासठ सौ का, टू सैलरी छियासठ सौ। ठीक है, आगे देखा जाए मशीनरी कितने का, उनतीस हजार, बैलेंस शीट की बात कर रहा है तो मशीनरी कितने का है, उनतीस हजार। तो मशीनरी, अब मैंने एक गलती कर दी, एडजस्टमेंट नहीं पढ़ा, पढ़ लेना चाहिए पहले। एडजस्टमेंट में क्या कहता है, मशीनरी पांच हजार, सोल्ड चार हजार, क्रेडिट मशीनरी अकाउंट, ठीक है सर। वेजेस इंक्लूड हजार रुपए पेड वेजेस के ऊपर एडजस्टमेंट है। इसके बाद फिर मशीनरी इरेक्शन है, ठीक है। परचेज इंक्लूड मोपेड स्कूटर, इसके ऊपर एडजस्टमेंट है। प्रोपराइटर टेकन गुड्स यानी परचेज पे भी एडजस्टमेंट है। Sundry debtor include become insolvent, इसके ऊपर भी एडजस्टमेंट है। इलेक्ट्रिसिटी आउटस्टैंडिंग बिल पे भी एडजस्टमेंट है। गुड्स कॉस्टिंग पचास हजार डिस्ट्रॉयड गुड्स पे भी एडजस्टमेंट है। इसके बाद कहता है providing depreciation ten percent machinery furniture moped scooter, provide depreciation पांच परसेंट बिल्डिंग closing स्टॉक। सारे एडजस्टमेंट पढ़ लिए हमने, अब इसको साथ के साथ करते जाते हैं। इसके बाद वेजेस पे भी एडजस्टमेंट है, दैट्स वाई हम वेजेस अंदर ही रखेंगे। कितने का वेजेस है, हाँ तीन हजार, इसको अंदर ही रखेंगे। इसके बाद वेजेस के बाद आ जाओ फर्नीचर एंड फिटिंग्स, तो फर्नीचर एंड फिटिंग्स की बात कर रहा है, कितने हैं, पांच हजार, थोड़ा गैप देके पांच हजार। इसके बाद है इलेक्ट्रिसिटी, इसके ऊपर भी एडजस्टमेंट है इलेक्ट्रिसिटी पे, तो यहाँ पे टू इलेक्ट्रिसिटी अंदर लिखेंगे, डॉट लगा दिया। कितने रुपए का इलेक्ट्रिसिटी है, पाँच सौ पचास। इसके बाद ट्रेड एक्सपेंस है, trade expense P and L का हिस्सा होता है तो इसलिए यहीं लिखा देंगे। ट्रेड एक्सपेंस कितने, पंद्रह सौ रुपए, ठीक है। डेटर बैलेंस शीट का पार्ट है, तो चलिए आ जाइए डेटर के ऊपर। यहाँ डेटर दिखाया, कितने रुपए डेटर है, दस हजार पाँच सौ। इसके बाद इंटरेस्ट ऑन लोन दे रखा है, पी एंड एल का पार्ट है, तो इंटरेस्ट ऑन लोन कितने रुपए हैं? इंटरेस्ट ऑन लोन कितना है? 900। और इसके ऊपर भी एडजस्टमेंट है तो इनसाइड रखेंगे, क्योंकि आप देखोगे क्वेश्चन में डेट दिया हुआ है, तो आप चलिए लिख लीजिए यहाँ पे 900। चलिए हमें थोड़ा साइज रिड्यूस करना है और, और जगह चाहिए पी एंड एल में, इसको बढ़ा देते हैं देखने के लिए। ठीक है, यहाँ तक चल रहा है सब कुछ ठीक। इंटरेस्ट हो गया, कमीशन 2, अब डेबिट में दे रखा है तो 2 कमीशन आ जाएगा, है ना, 2 कमीशन 200। अब आगे आते हैं, बिल्डिंग दे रखा है 30,000, तो लाइबिलिटी में एसेट्स में आ जाएगा बिल्डिंग 30,000। इसके बाद कमीशन बिल्डिंग सेल्स दे रखा है 2,05,000, तो आ जाइए 2,05,000 बाय सेल्स। इसके बाद लोन 10% है, कहता है लोन 10% इंटरेस्ट रेट है, दैट इज 10,000 रुपये है, तो लोन जो दे रखा है लाइबिलिटी में आ जाएगा 10%, और कितना है हमारा 10,000। अब इसके ऊपर पूरे साल का ब्याज होगा जब डेट नहीं दे रखा, तो इसके ऊपर अगर इंटरेस्ट निकाले ना तो 1,000 बनता है। और आप पहले से देखो इंटरेस्ट जो दे रखा था ना आपको, दैट इज कितना दे रखा था 900, यानी इसका मतलब सर क्या हुआ कि इंटरेस्ट पे 100 रुपये आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट रहेगा, दैट इज 100 रुपये, और ये बनेगा पूरा 1000, और बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट के नाम से आ जाएगा हमारा कितना 100 रुपये। ठीक है, इसके बाद आ जाते हैं क्रेडिटर, हमारा 10%, क्रेडिटर कितने का है बताइए, 10,000, 15 है, 15,000। कैपिटल दे रखा है 55,000, 55,000। इसके बाद ड्राइंग 5,000, तो माइनस ड्राइंग। इसके बाद कैश दे रखा है 1,200, तो कैश तो एसेट्स में आएगा, कैश 1,200। ये थोड़ा खुला खुला हो गया है ना। अब एडजस्टमेंट कहते हैं, कहता है मशीनरी जो है ना हमारा मशीनरी, इसको अब मैंने ये सारा पढ़ लिया है तो मैं एक काम करता हूँ ना, इसको थोड़ा बड़ा करके दिखा देता हूँ, इसकी ज़रूरत है नहीं, ताकि आपको एडजस्टमेंट अच्छे से दिख जाए। ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है, मिटा देते हैं इसको।
एडजस्टमेंट में क्या कहता है? कहता है एक एक दो हजार बीस, यानी सर एक एक दो हजार बीस और हमारा ईयर एंड होगा इकतीस तीन दो हजार बीस को। हमने मशीनरी खरीदा कितने का? पांच हजार का। ओके, सॉरी वर्थ पांच हजार रुपए का हमने बेच दिया चार हजार में, यानी इस मशीनरी को हम नौ महीने, एक मशीनरी कीमत था पांच हजार, उसको पहले हमने नौ महीने इस्तेमाल किया और फिर बेचा, ठीक है, क्योंकि ईयर तो हमारा स्टार्ट एक चार दो हजार उन्नीस में ही हो गया था, हमने नौ महीने इस्तेमाल करके बेचा, तो सबसे पहले तो डेप लगेगा फिर बेचेंगे, और बेचा कितने का? चार हजार का। तो हमने पहले हमें क्या करना पड़ेगा, माइनस करेगा ना पड़ेगा इस पे डेप्रिसिएशन, और नौ महीने का डेप्रिसिएशन लगाएंगे, और डेप्रिसिएशन रेट दे रखा है दस परसेंट, तो पांच हजार पे दस परसेंट डिवाइड ट्वेल्व इंटू में नाइन, मैं इधर भी करके दिखा देता हूँ, तीन सौ पचहत्तर रुपए, यानी पांच हजार पे दस परसेंट इंटू में नाइन बाई ट्वेल्व यानी तीन सौ पिछहत्तर रुपए। तो पहले तीन सौ पिछहत्तर रुपए का डेप आएगा, यानी पांच हजार में से तीन सौ पचहत्तर माइनस करोगे तो छियालीस सौ पच्चीस रुपए। अब इसको आपने सोल्ड कर दिया जाके चार हजार का, तो यहाँ लॉस हो गया सर, लॉस कितने का हो गया? छह सौ पच्चीस रुपए का। समझे बात आप? एक जनवरी को स्टार्ट है ये अकाउंट, एक इकतीस बारह दो हजार बीस, अच्छा ये जनवरी वाला है, तो ये जनवरी वाला है तो इसका मतलब साल के शुरू में ही कर दिया इसने काम। तो अब ध्यान रखिएगा, चलो एक बात आप सीख भी गए साथ के साथ, यानी ये डेप्रीशिएशन आपका जो लगा है वो साल के शुरू में ही बेच दिया, तो डेप तो लगा ही नहीं, तो अब डेप नहीं लगेगा इस पे। अगर अप्रैल वाला होता तो जो मैं सोच रहा था वैसे होता, ठीक है। तो इसका मतलब सर इसे आपने सिंपल सा सोल्ड किया चार हजार का, और जो लॉस काउंट होगा दैट इज एक हजार रुपए लॉस। लॉस तो चला जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में, अब ये नहीं रहेगा, ये वाला जो मैंने कैलकुलेशन किया नहीं रहेगा। और दूसरा सेल जो है, अब देख लेते हैं क्या कहते हैं, एंड क्रेडिट मशीनरी अकाउंट, और हमने मशीनरी अकाउंट को क्रेडिट कर दिया है। वेजेस हजार रुपए paid for machinery erection charges. तो अब इसका मतलब भाई साहब आपने कितने का बेच दिया इसको? चार हजार का। तो सबसे पहले आप अपने मशीनरी को घटा दीजिए, मशीनरी कितने से घटेगा, लेस कर दीजिए मशीनरी को किससे, पांच हजार से, लेस सोल्ड। आपका तो मशीनरी पूरे पांच हजार का निकल गया है कि नहीं, माइनस हो गया, ठीक है। और बेच के कितना पैसा आया आपके पास, दैट इज चार हजार। तो चार हजार आपके पास पैसा आया होगा, तो आपको कैश में ऐड कर देना चाहिए चार हजार, बारह सौ था ना पहले, तो प्लस कर दीजिए सोल्ड मशीनरी कैश में चार हजार। अब भाई साहब एक हजार रुपए का रह गया नुकसान, तो नुकसान आ जाएगा पी एंड एल के डेबिट में टू लॉस ऑन मशीनरी, एक हजार। इसको थोड़ा क्लियर लिख दें, लॉस ऑन मशीनरी। ठीक है, समझ में आई बात आपको? अगर ये कहता कि सेल्स में इंक्लूड है ये, तो हम सेल्स को माइनस कर देते हैं, है ना, जैसे कि पिछले क्वेश्चन में इन्वेस्टमेंट था हमारा। ठीक है, चलिए आगे क्या कहता है एडजस्टमेंट में और देख लेते हैं। कहता है वेजेस इंक्लूड हजार रुपए paid for machinery erection charges. Machinery erection क्या होता है, चलो मैं दिखा देता हूं। जहां पे मशीनरी बनाई जाती है ना, उसे बोलते हैं erection. N E R Y erection, E R E C T I O N. ये देखिए इमेज देख लीजिए, आपने देखा होगा जैसे कि मशीनरी जैसे ये है, इस स्टैंड पे खड़ा किया गया है ना मशीनरी को, दैट इज इरेक्शन। यानी जहां पे आप मशीनरी को लगाते हो उसके लिए जो बेस तैयार करते हो ना, बेस, उसे बोलते हैं इरेक्शन। सिंपल सा एसी बाहर अगर आउटडोर में लगा रहे हो तो उसके लिए एसी का स्टैंड लेना पड़ेगा, दैट इज इरेक्शन। तो मशीनरी पे कोई भी इरेक्शन का खर्चा हो रहा है तो वो मशीनरी का ही हिस्सा माना जाएगा, तो मशीनरी का हिस्सा होना चाहिए। लेकिन कहता है कि वेजेस में जुड़ गया है हजार रुपए, तो भाई यहां पे पहले तो एक प्लस करो आपका इरेक्शन हजार, और वेजेस में से क्या कर दो, माइनस कर दो, लेस कर दो इरेक्शन हजार रुपए। ठीक है, चलिए आगे आ जाते हैं। ये थोड़ा सा जगह ज्यादा लेगा तो इसको हम सभी को नीचे शिफ्ट कर देते हैं। आ जाओ, सभी को नीचे ले आते हैं। ठीक है, चलो आगे पढ़ते हैं। क्वेश्चन में क्या कहता है। क्वेश्चन में कहता है परचेज जो हमने खरीदारी करी है इंक्लूड कॉस्ट मोपेड स्कूटर पांच हजार। भैया स्कूटर तो हमारा एसेट्स होता है, लेकिन आपने किसमें ऐड ऑन कर रखा है, ये परचेज में। तो आपको परचेज से क्या कर देना चाहिए, इसको माइनस और बैलेंस शीट के एसेट्स में ले जाना चाहिए। तो सबसे पहले हम लेके आते हैं बैलेंस शीट के एसेट्स में, किस नाम से, मोपेड। मोपेड जानते हो क्या होता है? हाँ, पुराने टाइम पे का, कार स्कूटर वगैरह होता था, उसको हम बोला करते थे। मोपेड पांच हजार, और किसमें से माइनस कर दिया जाए, लेस मोपेड पांच हजार एक अस्सी में से। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं और क्या कहता है। अगर आगे देखा जाए, कहता है proprietor taken a goods costing हजार रुपए which was no entry has been made. यानी मालिक ने हजार रुपए किसके लिए ले लिया, प्रोपराइटर ने लिया, तो पर्सनल यूज हो गया, तो हजार रुपए एक तो ड्राइंग हो गया साहब, ये जब ड्राइंग हो गया तो एक तो यहां से माइनस होगा हजार रुपए, और क्योंकि गुड्स लिया है तो एक परचेज से भी माइनस हो जाएगा ड्राइंग हजार रुपए, ठीक है। अब इस पे और भी एडजस्टमेंट है, सो दैट इसको हम थोड़ा सा इन सभी को नीचे ले आते हैं। परचेज के ऊपर लॉस बाय फायर भी है शायद, यहाँ रखते हैं इसको, ठीक है। चलिए, sundry debtor include 500 become bad and provide 10% reserve for bad debts. Okay, sundry debtor पे आप माइनस करिए पहले 500 रुपए एज अ बेड डेट्स, लीजिए 500। अब जो बच गया हमारा 10,000, इस पे माइनस कर दीजिए क्या, पी एफ डी, कितने परसेंट, 10%, दैट इज 1000। ये कितना बचा, 9,000। तो ये 500 और ये दोनों ही आएंगे पी एंड एल के डेबिट में। तो एक तो आ जाएगा हमारा बेड डेट्स पाँच हज-, पाँच सौ और एक आ जाएगा पी एफ डी 1000, ठीक है। आगे आ जाते हैं। इलेक्ट्रिसिटी आउटस्टैंडिंग 50, तो लाइबिलिटी हो जाएगा एक तो आउटस्टैंडिंग इलेक्ट्रिसिटी कितने का 50, और दूसरा कहाँ चला जाएगा हमारा, ऐड हो जाएगा आउटस्टैंडिंग इलेक्ट्रिसिटी 50, दैट इज 600। चलिए हमने ये भी पढ़ लिया है। गुड्स कॉस्टिंग 5000 वर डिस्ट्रॉयड बाय फायर, यानी हमारा 5000 रुपए का सामान आग लगने की वजह से जल गया, तो परचेज कम। अगर आपको एडजस्टमेंट याद होगा तो क्या करते थे, परचेज कम। अब इंश्योरेंस है नहीं है वो देखेंगे। एंड इंश्योरेंस से क्लेम रिसीव्ड 4000, रिसीव हो गया 4000, तो 4000 तो मेरे पास रिसीव हो गया, तो एसेट्स कैश में प्लस हो जाएगा, या तो फिर आप बैंक में भी दिखा सकते हैं जनरली, ठीक है ना। और आपका 1000 रुपए का यहाँ क्या हो गया, लॉस हो गया। तो ऐसे सिचुएशन में सबसे पहले माइनस कर दीजिए परचेज लॉस बाय फायर कितने, 5000। अब देखिए कितने एडजस्टमेंट हो गया। दूसरी एंट्री लॉस है, आपको यहाँ लिख देते हैं to loss on loss by fire, loss by fire 1000। और जो पैसा आपको मिल गया है वो या तो कैश में प्लस कर दीजिए या अलग से बैंक दिखा दीजिए। तो मैं यहाँ पे कैश में ही प्लस कर देता हूँ, क्योंकि ऐसा कुछ बताया नहीं है सवाल में, तो दोनों जगह ठीक रहेगा। प्लस क्लेम, अगर बोला जाता ना कि इंश्योरेंस क्लेम बस है, क्लेम रिसीव नहीं हुआ, तो बस इंश्योरेंस क्लेम के नाम से दिखा दे। यहाँ बोल रहा है क्लेम रिसीव्ड हो गया तो पैसा मिल गया होगा भाई, कितना मिला होगा, 4000, ठीक है। अगले पॉइंट पे चलते हैं।
Provide depreciation ten percent on machinery. तो भैया अब ये जो मशीनरी बचा है हमारे पास, अब सही मायने में बचा है कितने रुपए का, पच्चीस हजार, और इस पे माइनस कर देंगे डेप्रीशिएशन दैट इज टेन परसेंट का मतलब पच्चीस सौ रुपए, ठीक है, पहला पॉइंट डन। और फर्नीचर पे और क्या कहता है, आ, मशीनरी के बाद फर्नीचर एंड मोपेड पे भी, ओके फर्नीचर पे भी दस परसेंट लो जी डेप्रीशिएशन पाँच सौ, एंड मोपेड पे भी, मोपेड पे भी लगाओ माइनस डेप्रीशिएशन पाँच सौ रुपये। आगे कंटिन्यू में क्या कहता है, लेकिन पांच परसेंट प्रोवाइड करना है डेप्रीशिएशन बिल्डिंग पे, ओके बिल्डिंग पे माइनस करो डेप्रीशिएशन पांच परसेंट दैट इज पंद्रह सौ, ठीक है। और कहता है क्लोजिंग स्टॉक हमारा कितना है सर, क्लोजिंग स्टॉक हमारा है बारह हजार, तो ये तो यहीं खत्म हो गया, यहीं दिखा देते हैं क्लोजिंग स्टॉक। एक तो एसेट्स में आ गया कितने बारह हजार, और दूसरा यहाँ आ जाएगा बाय क्लोजिंग स्टॉक बारह हजार। सभी के सभी डेप्रीशिएशन को नीचे दिखा दिया जाएगा। ये आ गया, जितने भी डेप्रीशिएशन है सभी डेप्रीशिएशन को एक साथ दिखा देते हैं डेप्रीशिएशन प्लस करके, ठीक है। लेकिन एग्जाम में ये गलती मत करिएगा, एग्जाम में आप अलग-अलग दिखाना है आपने। तो देखते हैं कितने डेप्रीशिएशन है सर, पच्चीस सौ, पाँच सौ, तीन हजार, पैंतीस सौ, पैंतीस सौ के बाद पंद्रह सौ, यानी पाँच हजार, बस पाँच हजार डेप है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे पच्चीस सौ प्लस पाँच सौ प्लस पंद्रह सौ और प्लस पाँच सौ, यानी कितने का हो गया पाँच हजार। आप भी चेक कर लीजिएगा एक बार। क्लियर, क्लोजिंग स्टॉक सब कुछ हो गया और तो कुछ रहा नहीं हमारा। अब इसके ऊपर मैंने कहीं गैप छोड़ा हुआ है, छोड़ा हुआ है, कहीं भी नहीं छोड़ा, सब कुछ फुलफिल हो चुका है। तो फटाफट से अब बस एडजस्टमेंट को हम कर तो लिया हमने, बस टोटलिंग पे फोकस करते हैं अब। ये रहा टोटल, ध्यान से करना होगा टोटल। एक अस्सी माइनस पाँच हजार माइनस एक हजार माइनस पाँच हजार दैट इज वन सिक्सटी नाइन, और ये आ जाएगा दो हजार, ठीक है। ये कुछ भी नहीं रहा तो दो लाख पाँच हजार और बारह हजार, दो लाख, दो लाख सत्रह हजार, और आ गया हमारा यहाँ पे दो लाख सत्रह हजार।
सर हाँ क्वेश्चन देखो पुरानी बुक में कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत चेंजेस कर दी होगी, बाकी आपको सामने क्वेश्चन है, इसे मैनेज करना पड़ेगा। टू जीपी, हाँ छत्तीस हजार ये लीजिए, और बाय साइड में आ जाएगा जीपी छत्तीस हजार। अब टोटलिंग का प्रोसेस देखते हैं। बस अकेला यही है, लॉस तो नहीं है। टू एन पी कितना आ रहा है, ये तीन हजार और इधर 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 सब जगह को चौदह हजार दो सौ। चलो आ जाते हैं अब यहाँ पे, सिर्फ काम है प्लस एन पी चौदह हजार दो सौ, पचपन हजार माइनस में पाँच हजार माइनस एक हजार प्लस चौदह हजार दो सौ, तिरसठ हजार दो सौ। चलिए प्लस पचास रुपये, बारह सौ, ढाई सौ, ये दस हजार, सौ रुपये, पंद्रह हजार, एटी नाइन एट हंड्रेड। अब इस सबको टोटल को बाहर कर देते हैं, बाईस पाँच सौ और ये पाँच सौ पैंतालीस सौ और ये पाँच सौ, ये हो गया बाहर, तीस हजार अट्ठाईस पाँच सौ और इसका टोटल आठ नौ हजार दो सौ और ये पैंतालीस सौ। टोटलिंग चेक कर लेते हैं, बाईस पाँच सौ, पैंतालीस सौ, बारह हजार, नौ हजार, अट्ठाईस पाँच सौ, बानवे सौ और पैंतालीस सौ, ये आ गया नब्बे। ये नब्बे आठ दो सौ क्यों आ रहा है, किसमें से, तो क्या कर रहे हैं, नहीं तो कैश में भी तो ऐड नहीं कर रहे होंगे ना, ये भी देखो ना, दोबारा चेक कर लेते हैं। उनतीस प्लस एक माइनस पाँच हजार।
उन्होंने नेट कर दिया, चिंता मत करो। नौ हजार अट्ठाईस पाँच सौ, बानवे सौ, पैंतालीस सौ, नब्बे दो सौ। बुक में क्या है बैलेंस शीट का टोटल? एट हंड्रेड, यानी चार सौ रुपये। मोटा मोटा चार सौ रुपये कहाँ छोड़ दिया हमने, कहीं माइनस तो गलत नहीं करा। पैंतालीस सौ, पैंतालीस सौ। आपने पी एंड एल प्रॉफिट यही था सेम सब आपका, यहाँ तो कम नहीं है क्योंकि आप टैब कितना है, यहीं पे फर्क आ रहा होगा चार सौ का। चौदह छः सौ है ये, ये चौदह छः सौ आना चाहिए। अब एक बार एडजस्टमेंट मशीनरी वर्थ पाँच हज़ार पर सोल्ड, एक अप्रैल को ही बेच दिया, ठीक है, चौदह छः सौ। इसको ठीक करिएगा अपने बुक के आंसर को, तो ये आ जाएगा हमारा नब्बे दो सौ। नोट डाल देंगे ऐसे क्वेश्चन में, क्या नोट डालेंगे sir? Note machinery sold rupees पाँच हजार include in the machinery rupees twenty nine thousand. तो हमने मान लिया है, अजम्पशन डाल दिया किसमें जुड़ा हुआ है, बात खत्म, क्योंकि ऐसे कहीं भी पता नहीं चलेगा कि भैया ये पाँच हजार रुपये अलग हो चुका है, ठीक है। बुक में नोट दिया ही नहीं दिया, आपका सोल्यूशन ये हो गया। ये था हमारा एक और क्वेश्चन, एक ही जगह दिखा देते हैं और आ जाइए इधर भी आपको दिखा देते हैं। ये तो दिख ही रहा है खैर, और छोटा करना पड़ेगा इसे, क्या करा जाए, चलो छोटा करते हैं दिखाने के लिए, इसका कोई इलाज तो होगा। इस सबको इधर शिफ्ट मारो और इसको थोड़ा सा हो गया बड़ा।
चलो वो तो दिख जाएगा, ठीक है। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। टोटल कितने क्वेश्चन है? तीस है बत्तीस है? बुक से या टेन ईयर से? सर थ्योरी कैसे करने? थ्योरी आपके ना ज़्यादा से ज़्यादा दस पंद्रह नंबर का, वो मैं सारा बताऊंगा क्या थ्योरी रहेगा। अभी आपको थ्योरी नहीं, सिर्फ प्रैक्टिकल पे फोकस करिए। कितने क्वेश्चन है टोटल बुक में? इक्कीस है, जिसमें हम दस तक पहुंच चुके हैं, ठीक है। चलिए ग्यारहवें क्वेश्चन पे चले। हाँ कोई बात नहीं। Question number eleven, commission after charging, ये भी मैं ही करा दूंगा। मैं एक होमवर्क दे रहा हूं आपको, ठीक है, और वो होमवर्क आप करेंगे। ये भी होमवर्क में आपको जैसे नहीं होगा ना होमवर्क, तो रजिस्टर में आप छोड़ देंगे उतनी लाइन, ठीक है, जो समझ में नहीं आएगा, फिर बाकी मैं कराऊंगा। ये भी होमवर्क में दिया जा रहा है आपको, क्योंकि एडजस्टमेंट हम सब कुछ कर चुके हैं। ये भी होमवर्क में, सिर्फ जीएसटी वाला नहीं दूंगा, बाकी तो सारा दे देते हैं। इस पर जीएसटी है, जीएसटी है, जीएसटी है, जीएसटी है, जीएसटी, ये वाला भी होमवर्क है। अगली क्लास में जो दो क्वेश्चन बीच में छोड़ा है ना, रिवाइज्ड वैल्यू वाला, मैनेजमेंट वाला, वो भी खत्म कर लेंगे होमवर्क। और एक ये भी homework, unlisted the following additional information, profit and loss, year ended, balance sheet, ये नहीं, ये मैं कराऊंगा। फाइनल अकाउंट, पार्टनरशिप फर्म, ये नहीं, पार्टनरशिप अभी नहीं कराया है, ठीक है। आपको पीडीएफ मिलेगा, उसमें होमवर्क नोट करिएगा। ये भी नहीं कराया पार्टनरशिप। हम्म, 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 ये भी नहीं, बस दो तीन क्वेश्चन होमवर्क में है, बाकी नहीं है। टोटल कितने क्वेश्चन बताए आपने? नहीं नहीं, वैसे ट्वेंटी नाइन, ठीक है, चलो हो जाएगा वो। बस थोड़ा सा इसके अंदर होमवर्क आप थोड़ा फोकस करके कर लो, कोई दिक्कत नहीं होगी। ये समझाया था, ये रिजर्व का एक और एडजस्टमेंट है, एडजस्टमेंट की जगह पे इसको नोट कर लो।